Hello student, आज मैं आपको सिखाऊंगा कि रिजल्ट का प्रतिशत कैसे निकालते हैं। जैसे कि देखा जाता है काफ़ी स्टूडेंट हाई स्कूल में आ जाते हैं, इंटर में आ जाते हैं, उन्हें तो पता चल जाता है कि उनके कितने मार्क्स आए हैं, पर वे नहीं पता लगा पाते कि उनकी कितनी परसेंटेज आई है। तो इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाऊंगा। मेरी गारंटी है आपसे, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप अपना ही नहीं बल्कि अपने क्लास के किसी भी स्टूडेंट का रिजल्ट का प्रतिशत आसानी से निकाल सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। तो स्टूडेंट देखें, मान लीजिए आप 12वीं क्लास में हैं, ठीक है। 12वीं क्लास में रिजल्ट कितने नंबर से बनता है? 500 नंबर से बनता है, यानी कि टोटल मार्क्स पूर्णांक 500, ठीक है। ऑब्टेन मार्क्स जो आपने प्राप्त किए हैं वो कितने हैं? 435, यानी कि आपके 500 में से 435 नंबर आए हैं। तो हमें क्या करना है, अब हमें प्रतिशत निकालना है या परसेंटेज निकालना है। हम क्या करेंगे, परसेंटेज बराबर जो आपको नंबर मिले हैं 435 उन्हें ऊपर लिखेंगे। कितने में से मिले हैं? ये मिले हैं 500 में से, तो उसे नीचे लिखेंगे। और हमें क्या करना है, हमें परसेंटेज निकालना है, तो हम यहाँ पर परसेंटेज का गुणा 100 लिख देंगे, ठीक है। परसेंटेज का मतलब 100 होता है, तो इसे गुणा 100 करके लिख देंगे। अब क्या करेंगे, अब इसे नॉर्मल सवाल की तरह हल करेंगे, यानी 0 से 0 कैंसिल कर देंगे। कितना बचा, ये बचा 435 बटे पाँच। अब हमें क्या करना है, हमें 435 को 5 से भाग देनी है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 5 435, ठीक है। अब देखें पाँच पाँच अट्ठे चालीस, तो ये बचा तीन, यहाँ से पाँच उतार लेंगे, यानी कि पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है। ये पूरा का पूरा कट जाएगा, तो ये कितनी बना है आया आंसर सतासी परसेंट। तो आपके कितनी परसेंट हुई, सतासी। तो इसी आंसर ये होगा सतासी परसेंट, यानी कि आपको 500 में से 435 नंबर मिले तो वो कितनी परसेंट है, वो है सतासी परसेंट या 87 परसेंट, ठीक है। इसी तरह का एक सवाल और मैं आपको समझाता हूं, तो वीडियो में बने रहिएगा। तो स्टूडेंट देखें, मान लीजिए आप टेंथ क्लास में हैं, ठीक है। टेंथ क्लास में कितने नंबर से रिजल्ट बनता है, टेंथ क्लास में बनता है 600 नंबर से, ठीक है। और जो आपने प्राप्त किए हैं वो 438, यानी कि आपको 600 में से 438 नंबर मिले हैं। हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर परसेंटेज ज्ञात करनी है, तो हम क्या करेंगे, परसेंटेज बराबर कितने नंबर आए हैं आपके 438, ठीक है। कितने में से आए हैं उन्हें बटे में नीचे लिखेंगे, यानी कि 600 में से आए हैं। और यहाँ पर गुणा 100, यानी कि परसेंटेज ज्ञात करने के लिए हम यहाँ पर ऊपर गुणा 100 लिख देंगे। अब क्या करेंगे, अब जीरो में से जीरो कैंसिल कर देंगे, ठीक है। बराबर लिखेंगे 438 बटे यहाँ पर कितना बचा है 6, तो यहाँ पर 6 लिखेंगे। यानी कि अब हम नॉर्मल सवाल की तरह इसे हल करेंगे, यानी कि 438 को 6 से भाग देंगे, 6 भाग चार सौ अड़तीस, ठीक है। अब हम छः का पहाड़ा चार सौ अड़तीस में पढ़ेंगे, यानी कि छः सत्ते बयालीस, ठीक है, बयालीस लिखेंगे यहाँ पर और इसे माइनस कर देंगे। यहाँ पर एक बचा, अब यहाँ पर ऊपर से आठ उतार लेंगे, ठीक है, यहाँ पर अट्ठारह हो जाएगा, फिर इसे काटेंगे, छः तिया अट्ठारह, तो यहाँ पर अट्ठारह लिखेंगे, ये पूरा पूरा कट जाएगा, तो यहाँ पर आएगा तिहत्तर, तो ये हमारा आंसर होगा, यानी कि तिहत्तर परसेंट। यानी कि आपने 600 में से 438 नंबर प्राप्त किए तो वह कितनी परसेंटेज है, वो है तिहत्तर परसेंट, सेवेंटी थ्री परसेंट। तो स्टूडेंट देखें, अभी मैंने आपको नंबर से परसेंटेज निकालना सिखाया। अब मान लीजिए आपको ये तो पता है कि आपकी कितनी परसेंटेज आई, पर ये नहीं पता कितने नंबर आए, तो अब क्या करेंगे आप, देखें, मान लीजिए 500 में से आपकी 85 परसेंटेज आई है, ठीक है, ये तो पता है कितनी परसेंटेज आई है, पर ये नहीं पता कितने नंबर आए हैं, तो हम कैसे निकालेंगे, पहले यहाँ पर लिखेंगे 500, यानी कि जितने में से आई है, तो हमारी कितनी परसेंटेज आई है उसे गुणा करके लिखेंगे। यहाँ पे कितनी परसेंट आई है, 85, अब यहाँ पे बटे सौ करेंगे, ठीक है, तो ये जो परसेंटेज का निशान है इसे यहाँ से हम हटा देंगे, ये कहाँ पहुंच जाएगा, ये बटे सौ में नीचे पहुंच जाएगा। अब क्या करेंगे, अब जीरो से जीरो कैंसिल कर देंगे, ठीक है, ये कितना बचेगा, ये बचेगा पाँच गुणा एट्टी फाइव, ठीक है, तो हम पाँच और एट्टी फाइव की गुणा करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा निकल के चार सौ पच्चीस। यानी कि जब हमने पाँच और एट्टी फाइव की गुणा करी तो कितना निकल के आया, चार सौ पच्चीस। यानी कि जो हमारी एट्टी फाइव परसेंट थी वो नंबर में कन्वर्ट करी तो वो कितनी हुई, वो हुई चार सौ पच्चीस। तो आप इस तरीके से परसेंटेज से नंबर और नंबर से परसेंटेज आसानी से निकाल सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।